चोप गाओं में दो दिन तक तड़पते रहे सड़क पर गाय के दो बच्छडे किसी का दिल नहीं पसीजा गाओं की कुछ विवाओं ने देखा तो डॉक्टर को बुला कर करवाया इलाज पहुंच आया नगर निगम आमेर के गराम पंचाय चोप गाओं में दो दिन पहले अग्यात वहाँ ने हाईवे से चोप जाने वारी सड़क पर दो गाय के बच्छडों को टकर मार दी जिससे वे गाया लवस्ता में दिन राप तडबते रहें लेकिन किसी ने भी इनका इलाज कराने की जहमत तक नहीं उठाई जबकि पंचायत प्रशासंगा भी रास्ता यहीं से जाता है जहां शुकरवार सुभा गाम के कुछ युवाओं ने दोनों बच्छडों को देखा तो उनका दिल पसीज़ा और तुरंत चोप पशू चिकतसाले के डॉक्टर सुरेदा मीना को बुला कर दोनों का इलाज करवाया बाद में जीवाहन की साहता से दोनों को जैपुनगर निगम पांच बत्ती पशू चिकतसाले में छोड़ा गया जान करें कि अनुसार नवनीत नारनोलिया नविकास सोक्रिया सहवान मीना शिबम सोक्रिया ने बताए कि हम लोग इधर से जा रहे थे अगर इनकी जगे इंसान यहां होता तो क्या वह भी इसी तरह से गायला वस्ताइब नहीं गई या फिर कोई भी पशू चिकतसाले से डॉक्टर को बुलाया और इनका इलाज करवाया वहीं उन्होंने आरोब लगाया कि पंचैत प्रशासन गरास्ता भी दर से जाता है क्या इनकी तरफ सर्पंच की नजर नहीं गई या फिर कोई भी पंचैत प्रशासन कर सदद से इधर से नहीं गुजरा यह बड़े ही शर्म की बात है अगर इनकी जगे इनसान यहां होता तो क्या वह भी इसी तरह से गाहल अवस्ता में पड़े रहते हैं प्रिफ लुष कर बात है अगराँ कर अवस्ता टूर अवस्ता तो कि अवस्ता सुर्ण भॉपना को बात हैं